कर रही है कोरोना वरियस के लिए बमुश्किल 15 रुपेहें खर्च किये जाते हैं जो बेहद कम हैं या विनिना काफी हैं सरकार होटल को क्वारंटीन सेंटर बना कर लड़कडाती होटल इंडुस्ट्री को भी बड़ी रहत दे सकती है होटल इंडुस्ट्री भी सरकार की और उम्मीद भरी निगाहों से इस वक्त देख रहे हैं कि करोना महामारी के संकटकाल में अपने परिवार से दूर रह कर चिकित साकर्मी दिन रात को रोना संक्रमित मरीजों की जान बचाने की कोशिस में चुटे हुए हैं अपनी जान जोखी में डाल कर देश सेवा में जुड़े ये कोरोना वारियर्स किसी देव दूच से कम नहीं है लेकिन राज्य में चिकित साकर्मियों को जो सुविधाय मिल रही हैं उसे सुन कर आप हैरान रह जाएंगे इन कोरोना वारियर्स के लिए बमुश्किल 1500 रुपे एक दिन में खर्च किये जा रहे हैं जबकि क्वारंटीन मरीजों पर अधिक्तम 2440 रुपे खर्च करने का प्रावधान है जी मीडिया ने प्रदेश के जिलों में चिकित साकर्मियों की सुविधाओं को लेकर परताल की तो सामने आया कि ये सुविधाय नाकाफी है सरकार जहां चिकिटसा कर्मियों को सुविधाय देने में पीछे हट रही है वहीं होटल इंडरस्ट्री को भी राहत नहीं दे पा रही है होटल उद्योग से जुड़े व्यवसाईयों की अगर माने तो जो किराया उन्हें मिल रहा है वो मामूली है जैपुर में जिन आठ होटलों को चिकिटसा कर्मियों के लिए अधिगरहित किया गया है उनमें करीब 600 लोग रह रहे हैं इन होटलों का अधिक्तम किराया 1450 रुपए है इनमें दो समय का खाना, नाश्ता और चाय भी शामिल है सामान ने दिनों में भी इन होटलों का किराया 1500 रुपए से लेकर 3000 रुपए तक रहता है जबकि पर्यटन सीजन में 25 से 30 फिजदी तक इजाफा कर दिया जाता है बात अगर उदैपुर की करें तो यहाँ इस्थिती और भी खराब है 238 रुपए में AC और 9 AC कमरा मेहज 55 रुपए में किराय में लिया गया है इसके अलावा मेहज 140 रुपए में दो समय का खाना और 60 रुपए में नास्ता किदर प्रशासन ने तै किया है कुरोना वारियर्स को चाय पिलाने के नाम पर प्रशासन महज 4 रुपए ही खर्च कर रहा है अजमेर में प्रशासन की ओर से चिकिट सा कर्मियों के लिए 300 कमरे विभिन होटलों और समारो अस्थलों पर अधिगरहित किये गए हैं प्रती दिन भोजन पर 80 हजार रुपए खर्च किये जा रहे हैं प्रती वैक्ती महज 516 रुपए ही खर्च हो पा रहे हैं चिकिट सा कर्मियों के सुविधाओं की परताल उधर जोधपुर में जिला प्रशासन ने 25 से ज्यादा होटल और धर्मशाला अधिगरहित किया है जा रहे हैं बहरहाल चालावार डुंगरपुर सहित कई जिलों से शिकायते आई हैं हालांकि अब इन जिलों में काफी कुछ इस्थिती में सुधार हुआ है यदि सरकार दिल्चस्पी दिखाए तो ना सिर्फ कोरोना वारियर्स को बेहतर सुविधाएं मिल सकती हैं बलकि ह होटलों को क्वारिंटीन सेंटर में बदल कर होटल व्यवसाय को भी नई संजीवनी मिल सकती है डीपक गोयल जी मीडिया जैपुर